चलो next question read करते हैं the ratio of numerical value of the average velocity and average speed ticket is always कितनी होनी चाहिए average velocity average speed जैसे मांगो object यहां से चला यह initial point है और यह object का final position ठीक है और बी तो इसमें distance की value और displacement की value तो से मोगी ना से मोगी तो इस average speed average speed और ठीक है और average velocity का magnitude तो इसमें equal होगा अगर object यह से चला initial point से चला लेकिन यह इधर गया फिर वापस थोड़ा सार डिस्टेंस यह से ट्रवल किया भी पे पर आगया तो displacement तो यह होगी displacement तो यह होगी यह एक्स वन मान लेते हैं यहां से यहां तक कि distance को X1 और यहां से यहां तक कि distance को X2 मानेते हैं तो displacement कितना होगा displacement is equal to X1-X2 जबकि डिस्टेंस कितना होगा डिस्टेंस होगा X1 प्लस X2 तो कौन बढ़ा है डिस्टेंस बढ़ा है डिस्टेंस इस गड़े दिन displacement डिस्टेंस इस ग्रेटर देन displacement और जब आप एवरेज जब आप एवरेज पीड की बात करते हो तो उसमें डिस्टेंस अपॉन टाइम आता है और जब आप एवरेज वेलासिटी की बाल करते हो तो उसमें क्या आता है displacement अपॉन टाइम आता है तो displacement छोटा हुआ न डिस्प्रेसमेंट छोटा हुआ तो एवरेज वेलासिटी भी छोटी होगी एवरेज वेलासिटी इस लेस देन एवरेज स्पीड करेक्ट है तो अगर मैं रेश्यों निकालूं रेश्यों एवरेज वेलासिटी एवरेज वेलासिटी डिवाइड़ बाई है एवरेज फिडिब का तो बढ़ा कोन है एवरेज वेलासिट छोटा है एवरेज विलासिटी उपर है वह चोटा है तो लेस्दन ऐस्में यह चैस लेगं़ेटी मूइन होगाना कि यजिनिटी भी हो सकता है सकता है और वन से छोटा होगा मैक्सिमम इक्वल हो सकता है और मैक्सिमम एकवल नहीं होगा तो छोटा होगा यह ओप्षिन करेक्ट ऑप्षिन है ठीक है नेक्स कुश्चन करते हैं